Twenty feet into twenty five feet west facing house plan है 500 स्क्वायर फीट। तो इसका इसका बिल्डिंग कॉस्ट सेवन लैक्स आएगा। तो चलते हैं इसका जो डिटेल्स है, डिटेल्स में तो west facing house plan है। वेस्ट इस तरफ वेस्ट साइड, ईस्ट इस तरफ ईस्ट है और साउथ हो जाएगा इस तरफ, इस तरफ साउथ, नॉर्थ इस तरफ है। तो west facing house plan है 500 स्क्वायर फीट के अंदर two B H K house plan का रिव्यू करेंगे। तो यहाँ पे जो आउटसाइड का वॉल है, आउटसाइड का वॉल नाइन इंच का और इनसाइड का वॉल फाइव इंच का, इसी हिसाब से इसका डिज़ाइन बनाया। तो यहीं पे kitchen, two bedroom, toilet, living room, stair, सारी चीज़ यहीं पे अवेलेबल किया गया इस डिज़ाइन के अंदर। यहीं पे एक विंडो छोड़ दे रहा हूँ। ये जितना वॉल हो रहा है आउटसाइड का पूरा नाइन इंच का वॉल है। तो इसका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट मैंने बता दिया। आपका column position, footing size, column size वो भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर, पूरा कवर करेंगे।
तो यहीं पे Window किधर किधर आएगा देखिए, जो मैं मार्क कर रहा हूँ कलर, यहीं पे आपको Window प्रोवाइड करना है। Window का साइज भी क्या होगा वो भी बताऊंगा, देखते रहिए वीडियो को। इसका Door साइज, column का पोजीशन, सारी चीज़ यहीं पे डिस्कस करने वाला हूँ। और देखिए जो मेन Door है, इस तरफ मेन Door रखा है, मेन Door इस तरफ है। मेन Door का size four feet by seven feet का साइज है, फोर फीट चौड़ाई है और हाइट जो है सेवन फीट है। और यहीं पे इसका, यहीं पे टॉयलेट है, टॉयलेट का Door इस तरफ Door है, टॉयलेट है यहीं पे। यहीं पे किचन, किचन का Door, यहीं पे किचन है। और ये living cum dining, living cum dining वाला है। स्टेयर इस तरफ अप ऐसा घूम के थ्री फ्लाइट, फ्लाइट में, थ्री फ्लाइट में आपको फर्स्ट फ्लोर में आना है। तो थ्री फीट इस तरफ, इस तरफ भी थ्री फीट है और इस तरफ भी आपको थ्री फीट रखना है स्टेयर को। उसके बाद यहीं पे 2 Bedroom है और यहीं पे एक Bedroom, और यहीं पे Window प्रोवाइड किया, वेंटिलेशन, यहीं पे किचन का Window. तो इसका जो साइज है four feet by seven feet इसका साइज है टॉयलेट का। और इधर से इतना दूर तक nine फीट सिक्स इंच इस तरफ मिल जाएगा। और इधर से इतना दूर तक ट्वेल्व फीट एट इंच इस तरह मिलेगा। ये है लिविंग और डाइनिंग हॉल का साइज है। अब इसका किचन जो है five feet by five feet seven inch by eight feet eight inch इस तरफ मिलेगा। और bedroom nine feet by ten feet और इस तरफ नाइन फीट टू इंच इस तरफ by ten feet five inch. तो इस तरफ का मेज़रमेंट आएगा 500 स्क्वायर फीट के अंदर। तो 500 स्क्वायर फीट के अंदर two B H K house plan है। बहुत बढ़िया से इसका डिजाइन किया। इसका जो column position है, column position के लिए यहीं पे मार्क कर रहा हूँ। तो यहीं पे आपको nine inch by nine inch का column प्रोवाइड करना है। इसका सीधा यहीं पे आ जाएगा और यहीं पे आ जाएगा। तो नाइन column में आपको ये बिल्डिंग रेडी हो जाएगा। Number of column nine, size nine inch by nine inch और फुटिंग साइज यहीं पे footing size of four feet by four feet रखिए। इसमें आपको जी प्लस वन बिल्डिंग तैयार हो जाएगा। तो अभी यहीं पे जो Door है, बेडरूम का door three feet by seven feet और ventilation fourteen inch by fourteen inch का रखना है। और किचन का window three feet into three feet, bedroom का window five feet into four feet रखना है। इसका भी five feet into four feet, इसी हिसाब से आपको रखना पड़ेगा Window size. तो ये हो गया आपका 500 स्क्वायर फीट के अंदर small house plan है। 20 feet by 25 feet, 20 feet इस तरफ है और 25 फीट इस तरफ लेंथ वाइज आपको मिलेगा। तो west facing house plan है, बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा से इसको मैंने डिजाइन बनाया। अगर आपको पसंद है ये वीडियो तो ज़रूर वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.